Hi guys, welcome to my channel Ethical Harsh. So guys, इस वीडियो में हम Linux, अपने Linux की हम yum command के ऊपर बात करेंगे, जो कि जैसे कि हमें पैकेज इंस्टॉल करना हो, पैकेज मैनेजर, package management हमें कैसे करनी है, तो उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो इससे पहले मैं आपको लोकल रिपोजिटरी और अ, मैं ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों रिपोजिटरीज में आपको बता चुका हूँ कैसे सेटअप करते हैं हमारी redhat के अंदर, तो आप वो वाली वीडियोस देख लो। और इससे पहले मैं बेसिक भी बता चुका हूँ कि कैसे डिपेंडेंसी होती है, क्या चीज़ हमारी रिपोजिटरीज होती हैं, ये सब मैं आपको पहले क्लियर कर चुका हूँ। तो अब मैं थोड़ा उससे आगे चलूँगा और जिसमें कि हम सिर्फ पर्टिकुलरली एक कमांड जो कि yum command है उसके ऊपर बात करेंगे, इसके क्या बेनिफिट है। तो yum command की फुल फॉर्म होती है yellow dog update manager. Yellow dog update manager इसकी फुल फॉर्म होती है। और ये एक पैकेज इंस्टॉलर है जिसमें जिससे कि मतलब हम पैकेज इंस्टॉल कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, या कोई क्वेरी हो वो कर सकते हैं, मतलब, और रिट्रीव कर सकते हो कोई पैकेज को। तो ये हमारे काम आता है। और सबसे बेनिफिट इसका यही है कि अगर हम यम यूज़ करते हैं तो हमें डिपेंडेंसीज ऑटोमेटिकली डाउनलोड होती है। कि जैसे अगर हम डेबियन की बात करें तो उसके अंदर हमारी एक होती है DPKG command, तो उससे हमारी डिपेंडेंसीज अपने आप डाउनलोड नहीं होती, लेकिन हम एपीटी यूज़ करते हैं जिससे कि हमारी डिपेंडेंसीज अपने आप डाउनलोड होती है। तो इसमें भी हमें डिपेंडेंसीज अपने आप डाउनलोड करनी होती है रिपोजिटरीज वगैरह से, तो हम यम यूज़ करते हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं। जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं कि इसकी कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स कहाँ होती है, सबसे पहले तो आपको वो जानना ज़रूरी है। तो ये यहाँ पे आके अगर मैं कैट करके yum dot कॉन्फ करूँ, सॉरी यहाँ पे कैट, तो अब आप देखोगे कि ये इसकी कॉन्फ़िगरेशन फ़ाइल है, ठीक है। इसमें इसकी कॉन्फ़िगरेशन होती है, जीपीजी चेक वगैरह और भी मतलब इसमें कॉन्फ़िगरेशन है जो भी, ये इसकी एक कॉन्फ़िगरेशन फ़ाइल है। और अगर आपको और देखना हो जैसे कि C D H yum dot D, अब यहाँ पे आके मैंने लिस्ट किया और redhat डॉट रेपो है, तो ये हमारी कॉन्फ़िगरेशन फ़ाइल है। तो यहाँ पे आपकी रिपोजिटरीज़ के लिंक हैं और, और भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है यहाँ पे कि इनेबल करनी है रिपोजिटरी, डिसेबल करनी है। तो ये कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स थी। अब मैं लॉग्स बताता हूँ कि इसके लॉग्स कहाँ पे, अगर आपको देखना हो तो वेर में गए, वेर में जाने के बाद आप लॉग में जाओगे, यहाँ पे आके आप cat yum dot log, I guess अभी मैंने वर्क किया नहीं तो इसकी अभी लॉग फाइल क्रिएट नहीं हुई है, तो कोई बात नहीं, हम क्रिएट करेंगे तब देख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
हम क्या करते हैं, अब सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपना काम कि कहाँ कहाँ पे क्या क्या करना है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा yum update command. Yum update से तो सीधा पता चल रहा है कि ये यम है, ये हमारे सिस्टम को अपडेट कर देगा। बस ये यम अपडेट हमारे सिस्टम को अपडेट करने के काम आता है। अब गाइज अगर आपने डेबियन में पढ़ा होगा कि हम अपडेट कमांड अलग चलाते हैं और अपग्रेड अलग चलाते हैं, तो इसमें भी ऐसा था एक टाइम पे कि अपडेट अलग चलानी पड़ती थी और अपग्रेड अलग। लेकिन redhat 7 के बाद से हमें क्या होता था कि हम यम अपडेट चलाते हैं तो इसी में ही वो अपडेट भी कर देता है और पैकेज को अपग्रेड भी कर देता है। तो इसीलिए हमारा एक ही कमांड में ये सब कुछ काम हो रहा है। तो अब देखो आप देख सकते हो कि इसने six thirty nine M B का बता दिया कि ये आपको इतने एम बी का आपको अपडेट करना है और 12 पैकेज इंस्टॉल होंगे, फिर 592 अपग्रेड होंगे। फ़िलहाल तो मैं नहीं कर रहा क्योंकि टाइम कंज्यूमिंग है, तो अभी मैंने इसको अबॉर्ट कर दिया। अब दूसरी कमांड अगर मैं कहूँ कि अगर आपको सिर्फ चेक करना है कि अपडेट मेरे पास अपडेट किस किस चीज़ों का मतलब अपडेट है, मतलब क्या क्या packages अपडेट होने हैं मेरे, अपग्रेड होने हैं, तो वो मुझे पता चल जाए, तो सिर्फ यम चेक अपडेट कमांड से आप पता लगा सकते हो कि कौन कौन से packages आपके अपडे-, अपडेट और अपग्रेड होने हैं। जैसे कि आप देख रहे हो ये सारे packages हैं, इनमें से कुछ अपडेट होने हैं और कुछ अपग्रेड होने हैं। तो ये सारे packages ये जो अब आए हैं ये लिस्ट है पूरी, ठीक है। ये थी दूसरी कमांड। अब अगर हमें कोई पैकेज पर्टिकुलर कोई पैकेज एक इंस्टॉल करना है तो उसको कैसे करेंगे, तो उसके लिए कमांड है यम। यम के बाद आपको इंस्टॉल, क्योंकि आप इंस्टॉल कर रहे हो तो इंस्टॉल लिखना है। अब पैकेज का नेम, पैकेज का नेम जैसे कि जोन सा आपको सॉफ्टवेयर या पैकेज इंस्टॉल करना है। जैसे मैं यहाँ पे मान लो सांबा एक स-, ये सांबा सर्वर, इसकी कुछ इस, इस पैकेज को मेरे को इंस्टॉल करना है, तो अब मैं इसकी फ़ाइल फेच कर रहा हूँ यम इंस्टॉल पैकेज का नेम। और अगर आपको मल्टीपल packages ऐसे इंस्टॉल करने हैं तो आपको यम इंस्टॉल पैकेज के नेम लिखते जाना है, स्पेस सेपरेटेड, स्पेस कर करके। अब देखो यहाँ पे आ गया कि 3 पैकेज इंस्टॉल होने हैं। और आप देखोगे कि सबसे बड़ी बात तो यहाँ पे ये है कि ये डिपेंडेंसीज भी इसकी डाउनलोड होएंगी। ये सब सांबा तो इंस्टॉल होगा, लेकिन उससे पहले ये सब डिपेंडेंसीज इंस्टॉल होंगी। और डिपेंडेंसीज मैं आपको बता चुका हूँ क्या होती है। ये इसके जो साथ जो, अ, इम्पोर्टेंट फाइल्स होती हैं ना, जो packages होते हैं जो इसको एग्जीक्यूट या इसको रन करने में काम आएंगे, वो डिपेंडेंसीज होती हैं। तो वो सबसे पहले साथ में ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएगी, आपको अलग-अलग जाके डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा। तो yum command की एक खासियत होती है। तो आप देख रहे हो टोटल साइज़ 11 एम बी आ रहा है और कौन से कहाँ कहाँ से कर रही है, जैसे बेस रेपो से, ये बेस ओ एस से हो रही है, ये इस रिपोजिटरी से ये आपका फैच कर रहा है। अब मैं इसको नो कर देता हूँ। तो हमें मल्टीपल पैकेज इंस्टॉल करने होंगे तो आपको पता है कि यम इंस्टॉल पैकेज नेम लिखते जाओगे स्पेस सेपरेट करके।
अब आता है कि अगर मान लो आपको कुछ सर्च करना है, तो जैसे कि मैंने यम सर्च किया, मुझे सर्च करना है कि जैसे मान लो जीसीसी, मुझे कंप्लीट नाम नहीं पता पैकेज का, क्योंकि होता क्या है गाइस, पैकेज का नाम कुछ और होता है Linux के अंदर। मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा हो जाता है, जैसे कि हमारा एफटीपी होता है, फाइल ट्रांसफ़र जो भी हमारा होता है फाइल ट्रांसफ़र एफटीपी, वो विंडोज़ के अंदर एफटीपी होता है, लेकिन यहाँ पे V S F T P D हो जाता है। तो ऐसे कुछ चीज़ें चेंज हो जाती है। अब देखोगे मैंने सर्च किया कि यम सर्च जीसीसी या कुछ भी आप नाम लिखोगे तो जीसीसी से जुड़े हुए एग्जैक्ट नाम आपको मिल जाएगा कि कौन सा करना है भाई आपको, जीसीसी टूल सेट करना है या फिर जीसीसी का कुछ सी सी प्लस प्लस का कंपाइलर करना है, कुछ फाइल्स ऐसी हैं, तो मतलब लिब जीसीसी करना है, आई ये आई सिक्स एटी सिक्स, तो पर्टिकुलर आपको पूरा नाम मिल जाएगा कि आपको करना क्या है। तो ये सर्च कमांड से हो जाएगा, ठीक है। आप किसी भी पैकेज के बारे में सर्च कर सकते हो। और अगर मैं करूँ यम चेक अपडेट, कि जैसे मान लो मेरे इसके अंदर पहले से कोई पैकेज इंस्टॉल है, ठीक है, टेलनेट मेरे ऑलरेडी इस सिस्टम के अंदर इंस्टॉल्ड है, मैंने किया यम चेक अपडेट टेलनेट, तो क्या होगा इससे? इससे यही होगा कि ये उस पर्टिकुलर पैकेज का हमें बता देगा कि अपडेट अवेलेबल है या नहीं, कि आपके पास क्या बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट चल रहा है आपके पैकेज का या न्यू अपडेट है। तो अब इसने बता दिया ये वर्जन है जो अपडेट अवेलेबल है, और अगर मैं पुराना देखूंगा तो पुराने में कोई और वर्जन होगा, लेकिन वही कह रहा है ये अपडेट अवेलेबल है, आपको अपडेट करना है तो कर लो, ये वाला न्यू वर्जन अवेलेबल है, ठीक है। अब ऐसे ही अपडेट हम किसी भी पैकेज का नाम लिख के देख सकते हैं। इसके बाद आता है यम लिस्ट, जैसे कि मुझे मैं लिखूँ सांबा, तो अब ये सांबा से रिलेटेड पूरी लिस्ट आपको दे देगा कि इसके सांबा के बारे में। तो इसको थोड़ा एग्जीक्यूट होने में टाइम लग रहा है क्योंकि मैंने इसको ऑनलाइन इसको कॉन्फ़िगर किया हुआ है इसके रिपोजिटरीज़ को। तो आप देखोगे कि सांबा के बारे में इसने बता दिया कि ये न्यू, ये वाला वर्जन लेटेस्ट है और इसका अवेलेबल पैकेज ये है और इसकी रिपोजिटरी यहाँ से इंस्टॉल होगा ये यहाँ पे, ठीक है। अब जैसे अगला हम करें इन्फो, और इन्फो के बाद सांबा, ये भी सांबा एक पैकेज होता है वैसे, सर्वर सांबा सर्वर होता है, फाइल शेयरिंग। तो हम आ, इसके बारे में अब मुझे इन्फॉर्मेशन जाननी है तो मैं यम इन्फो सांबा, अब कोई भी H T T P D, V S F T P D या टेलनेट, जिसकी भी आपकी इन्फॉर्मेशन जाननी है थोड़ी ज़्यादा, तो वो आपको बता देगा। जैसे यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आ गई ना आपके सामने, सांबा ये वर्जन, ये रिलीज़, इसका आर्किटेक्चर एक्स एटी सिक्स, जो भी साइज़ इसका सिक्स सिक्स के बी, ये जो इसका सोर्स कहाँ से होगा, रिपोजिटरी, उसका लिंक कि कौन से सर्वर पे है, तो ये सब लाइसेंस वगैरह, ये सब सांबा की डिस्क्रिप्शन थोड़ी सी। तो जिस किसी भी आपको पैकेज की इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इन्फो कमांड से आप कर सकते हो।
अब अगर मैं कहूँ यम डेपलिस्ट सांबा, तो ये किस लिए होता है? यम के साथ डेपलिस्ट इसलिए लगता है, ये डिपेंडेंसी लिस्ट बताता है। डिपेंडेंसीज मीन कि सांबा के साथ और कौन-कौन से सॉफ्टवेयर हमारे सिस्टम में डाउनलोड होने वाले हैं, तो उसकी पूरी लिस्ट मुझे पहले ही बता दो। तो ये उस चीज़ की इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा है। तो ये देखो, ये कह रहा है डिपेंडेंसी और कहाँ से आ रही है डिपेंडेंसी, ये सारी डिपेंडेंसी अगर आप सांबा डाउनलोड डालोगे तो उसके साथ ये ये चीज़ें, ये ये packages आपको, ये डिपेंडेंसीज आपके सिस्टम में इंस्टॉल होंगी। तो ये आप डेपलिस्ट से देख सकते हो। तो अब मैं आ, एक यम लिस्ट अवेलेबल, ये कमांड जो है ये आपको क्या बता रही है, ये आपको बताएगी कि आपकी रिपोजिटरी जो आपने इसमें कॉन्फ़िगर करी है वहाँ पे क्या-क्या packages अवेलेबल हैं। तो उसकी पूरी लिस्ट, किसकी, रिपोजिटरीज़ की, आप आपने जो जो रिपोजिटरी आपकी कॉन्फ़िगर है इसके अंदर उसकी पूरी लिस्ट कि कौन-कौन से packages वहाँ पे अवेलेबल है। तो इतने सारे packages गाइज ये मेरे रिपोजिटरीज़ में पड़े हुए हैं अवेलेबल, ठीक है। और अगर आप कहोगे भाई ये तो मेरे को समझ ही नहीं आ रहा कि इसमें से करना क्या है, तो आपको क्या करना है, सिंपली अवेलेबल और आपको ग्रेप कमांड यूज़ करना है। इसकी मैं वीडियो बना चुका हूँ ग्रेप कमांड की भी। तो ग्रेप कमांड सिर्फ फिल्टर करने का काम आती है। और यहाँ पे मैंने लिख दिया क्या आपके पास एच टी टी पी डी का मेरे को फ़िल्टर करके बताओ कि आपके पास रिपो रिपोजिटरी में आपके पास एच टी टी पी डी पड़ा हुआ है आपके पास, और अगर आपके पास H T T P D जैसा कुछ भी है आप मुझे दिखाओ कि आपके पास एच टी टी पी डी के कितने सारे वो पड़े हैं packages, कौन कौन से हैं। तो अब ये इसमें फ़िल्टर होकर रिजल्ट आ जाएगा। अब देखो ग्रेप से यही होता है कि कहीं पे भी आपको एच टी टी पी डी मिलेगा ना, पहले आखिरी में कहीं पे भी, तो वो आपको फ़िल्टर होकर रिजल्ट दिखा देगा। तो यहाँ से यहाँ तक आपने देखा कि हर जगह H T T P D आ रहा है, बीच में पाइथन थ्री के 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 की क्लॉक, तो ऐसे ही lib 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 H T T P D devel, ये सारे एच टी टी पी के डी के साथ जुड़े हुए जितने भी packages हमारे कहाँ पे रिपोजिटरी पे हैं वो सारे आपके सामने आ गए। अब अगर मैं कहूँ यम लिस्ट करो, ठीक है, कहाँ क्या लिस्ट करो, इंस्टॉल्ड, कि भाई कमांड से आपको समझ आ रहा होगा कि इंस्टॉल्ड, इंस्टॉल्ड मतलब क्या, सिस्टम के अंदर क्या पड़ा है भाई, सिस्टम के अंदर इंस्टॉल्ड हमारे ऑलरेडी क्या क्या हमारे पास packages इंस्टॉल्ड हैं, तो उसकी पूरी लिस्ट आ जाएगी। ये इंस्टॉल्ड है भाई आपके सिस्टम के अंदर, ये जितने भी आए हैं, तो आप इसको यहाँ से देख सकते हो। और अगर आपको इससे भी फिल्टर करना है तो वही सीन है भाई, यहाँ पे लगाओ ग्रैप, ग्रैप लगा के एच टी टी पी डी, जो भी आपको पैकेज का नाम लिखना है वो आप लिख सकते हो। मैंने एच टी टी पी डी भी लिखा है, आप सांबा लिखो, कुछ भी जो भी आपको पैकेज गूगल क्रोम या जो भी आपके पास पैकेज होगा आपको सर्च करना है कि इंस्टॉल्ड है या नहीं, तो आप ऐसे उसको सिंपली इंस्टॉल चेक कर सकते हो।
और अब देखो यहाँ पे ये सारा फिल्टर हो गया गया कि मेरे में कि ये इंस्टॉल्ड है, इसका ये वाला मॉड्यूल, ये वर्जन, ये सब, ठीक है। अब अगर मैं कहूँ यम लिस्ट ऑल, इससे क्या होगा? तो इससे गाइज वही होगा कि एक साइड में हमने अवेलेबल में यम लिस्ट अवेलेबल करी थी तो हमें रिपोजिटरीज़ की लिस्ट मिल गई थी, यम लिस्ट इंस्टॉल्ड किया था तो हमें सिस्टम के अंदर इंस्टॉल्ड मिल गई थी। तो इन दोनों को अगर आपको एक साथ देखना है तो ऑल कर दो। ऑल में क्या होगा, रिपोजिटरीज़ की भी और हमारे सिस्टम की भी सारी मिक्स होके आ गई वही आपके सामने कि ये सारी लिस्ट अवेलेबल है। अब यम लिस्ट कर्नल, इससे क्या होगा, आ, इससे नाम इस जैसा है कि यम लिस्ट कर दो कर्नल, तो कर्नल के जो भी अपग्रेड के मतलब अपडेट करने वाले packages होंगे या आपके बाय डिफ़ॉल्ट जो होगा वो आपको पता चल जाएगा कि जो भी कर्नल होगा, ठीक है। अब इसमें हम देखते हैं एक बार ये स्टार्ट हो जाए तो अब आप देखोगे गाइस कर्नल इंस्टॉल्ड packages में कौन सा आ रहा है, कर्नल का ये वाला वर्जन, ठीक है। और अवेलेबल packages मतलब कि आपका वही अप अपडेट अवेलेबल है आपके पास ये वाले वर्जन का। और अगर मैं यू नेम हाइफन ए करता हूँ तो आप देखोगे कि मेरा जो कर्नल है वो एग्जैक्टली यही है जो इसने बताया है, ये वाला, ठीक है, और ये वाला अवेलेबल है। तो अब आप समझ गए कर्नल का भी हमें पता चल गया कि हमें कर्नल को कैसे देखना है कि उसका अपडेट अवेलेबल है या नहीं। अब सिंपली आपको क्या होता है कि अगर आपको जो कैश वगैरह हमारे इकट्ठे हो जाते हैं जब हम इंस्टॉल करते हैं कोई पैकेज को, तो उसको कैसे क्लीन करना है, तो उसको यम क्लीन और packages, तो इससे क्या होता है हमारा कैश या जो भी टेम्प वगैरह होती हैं, इससे मेनली कैश ही डिलीट होता है। जैसे कि हम जब भी कोई पैकेज इंस्टॉल करते हैं तो हमारी लॉग फाइल्स वगैरह इन सब में जाके ये कैश, बेसिकली कैश हमारे कैश मेमोरी के अंदर ना ये चीज़ें इकट्ठी हो जाती हैं जो हमारी टेम्परेरी फाइल होती हैं। और अगर मैं यम क्लीन ऑल करूँगा तो जैसे हमारी और भी जो इससे चीज़ें जो हमारे नेम्स वगैरह फैच हो जाते हैं कि ये आपके सिस्टम में डाउन इंस्टॉल हुआ है जब आपने कोई पैकेज इंस्टॉल किया है, तो वो चीज़ों को क्लीन करने के लिए है ये सिर्फ कमांड कि जैसे 28 फाइल्स रिमूव्ड, या तो ये अननेसेसरी फाइल्स होंगी या ये कैश या कुछ मतलब ये अननेसेसरी फाइल्स होंगी जो हमें ज़रूरत नहीं है, या फिर इनका अपग्रेड हो गया है इन फाइल्स का, लेकिन ये वाली जो फाइल्स है ये पड़ी हुई है, ये हमारे काम की नहीं है, तो ये क्लीन करने के लिए होता है। अब मान लो मैंने कोई पैकेज इंस्टॉल किया, yum install H T T P D already देखता हूँ मैं, ठीक है, इसको इंस्टॉल करना है हमें। अब इसको इंस्टॉल करके मैं इसको रिमूव करना सिखाऊंगा आपको कि आपको रिमूव कैसे करना है। गाइस छोटी छोटी कमांड्स है, बस आपको एक बार डालनी है और उसका मतलब समझना है और आपको कुछ छोटी छोटी चीज़ें याद रखनी है। तो अब ये गाइस सर्वर से फेच कर रहा है इन्फॉर्मेशन कि अवेलेबल है और कितने उसका स्पेस का है, तो उसको फेच करके अब इस सिस्टम में लेके आएगा।
सो गाइस थोड़ा टाइम ले सकता है। अब आ, इसने ये बता दिया कि इस रेपो से इसने 1.3 पॉइंट थ्री एम बी पर सेकेंड के हिसाब से मतलब 20 एम बी इसने फेच कर लिए और अब सेकंड और कुछ फेच कर रहा है उसके साथ आ, कोई फाइल। सो गाइस इसको पता चल गया कि भाई ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, लेटेस्ट वर्जन है, ठीक है भाई। अब मुझे रिमूव करना है तो मैं क्या कैसे रिमूव करूँगा, तो मैं simply yum remove H T T P D, मुझे ये पैकेज रिमूव करना था, मैंने लिखा यम रिमूव और पैकेज का नेम। ऐसे मल्टीपल packages आप रिमूव कर सकते हो, H T T P D, उसके बाद स्पेस देके सांबा, उसके बाद V S F T P D, ऐसे आप लिख सकते हो डिफरेंट डिफरेंट packages के नेम, जिससे कि वो रिमूव हो जाएगा। अभी एक बार कंफर्मेशन मांग रहा है तो मैंने कहा हाँ भाई वाई कर दो रिमूव इसको, तो अब ये रिमूव हो रहा है। तो इसके बाद गाइस इस रिमूव में ना एक यही कमी है कि ये डिपेंडेंसी नहीं डिलीट करेगा, ठीक है। अब हमें डिपेंडेंसीज डिलीट करनी हो तो हम यहाँ पे इरेज करेंगे, इरेज से इसका सब कुछ डिलीट हो जाएगा। सो गाइस यहाँ पे ये ये भी पूरा ऑलरेडी डिलीट हो चुका है, तो डिपेंडेंसी रिजॉल्व, ठीक है, नथिंग कंप्लीट हो चुका है। मतलब आपको पूरा कुछ भी पैकेज कोई डिलीट करना हो, जैसे मैं यहाँ पे करके दिखाऊँ टेलनेट को। सो गाइस अब इसको मैंने वाई कर दिया, तो इसने कम्प्लीटली इसको इरेज कर दिया। अब आ, इसके बाद हम करते हैं ग्रुप लिस्ट। ग्रुप लिस्ट क्या होता है गाइस, जैसे कि आपको एक ग्रुप मिल गया, ठीक है, मैं करके दिखाता हूँ फिर आपको पता चलेगा। जैसे मैंने यम ग्रुप लिस्ट किया तो ग्रुप लिस्ट में क्या होगा, लिस्टिंग तो हमें पता चल गया कि हम लिस्ट कर रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट packages का। तो अब ऐसे कुछ ग्रुप्स बने होते हैं जैसे कि डेवलपमेंट, सिक्योरिटी, ठीक है, वेब का, इस इस टाइप के ग्रुप बने होते हैं, उसमें उस हिसाब से पैकेज होते हैं। अब देखो जैसे आपके सामने आ गया environment group, server, minimal install, work station, ऐसे ही smart card support, RPM development tools, developers के लिए डेवलपमेंट टूल्स, तो ऐसे ही सिक्योरिटी के टूल्स। आप सिर्फ इस पूरे ग्रुप को एक साथ इंस्टॉल करो तो आपके नेसेसरी जो जो आपको ज़रूरत होगी ना वो सिक्योरिटी के टूल्स इसमें आ जाएंगे। मतलब कि जो मेन होते हैं graphical administration tools, network servers, एक साथ आपने वो किया तो पूरे नेटवर्क सर्वर्स आप कर सकते हो। जैसे कि मैं इसको करता हूँ कॉपी, अगर आपको पूरा ग्रुप इंस्टॉल करना हो तो कैसे इंस्टॉल करेंगे, तो पहले ग्रुप की लिस्ट ले ली, ग्रुप की लिस्ट लेने के बाद इसको कर लिया कॉपी और आपको करना है यम ग्रुप ग्रुप इंस्टॉल और उसके बाद आपको इन्वर्टेड ये कोट्स डाल के पेस्ट करना है और देन आपको एंटर कर देना है। तो पूरा का पूरा ग्रुप के इंस्टॉल हो जाएगा और इसके अंदर कलेक्शन ऑफ packages होंगे, तो वो पूरा का पूरा ग्रुप आप एक ही बार में इंस्टॉल कर सकते हो। सो गाइस अब यहाँ पे ये सर्वर के बारे में कह रहा है कि येस या नो की यहाँ पे इंफॉर्मेशन नहीं आ रही, कोई बात नहीं, अभी मैं इसको नो कर देता हूँ। अब जैसे मान लो ग्रुप लिस्ट आपके लिए हो जाता है कि आपको सर्च करना है उस ग्रुप के बारे में, तो यम ग्रुप ग्रुप लिस्ट करके वही आप जो मैंने आपको बताया था ग्रेप डैश आई और मैं यहाँ लिखूँ डेव, तो डैश आई यहाँ पे क्या कर रहा है, डैश आई आपका केस सेंसिटिव चीज़ को हटा रहा है, केस इनसेंसिटिव मतलब कि हमें अपर केस हो लोअर केस हो फ़र्क नहीं पड़ता, बस ये डेव होना चाहिए, D E V, upper case आए लोअर केस आए कैसा भी आए। तो अब आप देखोगे इसके अंदर अपर केस आ गया, लेकिन मैंने यहाँ लोअर केस लिखा था, तो आई जो है इसी चीज़ को रेक्टिफाई कर रहा है। तो अब डेव के जो भी आगे डेवलपमेंट टूल्स, अगर आपको इसको इंस्टॉल करना है तो यप ग्रुप इंस्टॉल, इससे पहले जो मैंने बताया, ठीक है, पूरा का पूरा आप इसको एक पूरे के पूरे ग्रुप को इंस्टॉल कर सकते हो। और अगर आप यम रेपो लिस्ट लिखते हो तो आपको ये रिपोजिटरी की लिस्ट देता है कि आपके इसमें कौन कौन सी रिपोजिटरीज इंस्टॉल हैं। सो गाइज़ मेरे इसमें अभी दो रिपोजिटरीज सेटअप करी हुई है मैंने, ऐप स्ट्रीम और बेस ओएस, ठीक है, जिसमें कि ten thousand nine fifty two packages हैं और इसके अंदर four thousand nine hundred seventy eight packages हैं। तो आपके सिस्टम में जितनी भी आप करना चाहो रिपोजिटरीज अब मतलब सेटअप, तो आप कर सकते हो, जो जो RedHat की होती है या थर्ड पार्टी से भी या कहीं से भी आप वो कर सकते हो। अब लास्ट इसमें एक चीज़ बताऊंगा, जैसे आर ये यम प्रोवाइड्स, प्रोवाइड्स क्या करती है, जैसे मान लो मैंने डब्ल्यू गेट कमांड के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन, मुझे इसका पैकेज का नेम जानना है, मुझे पता है कि डब्ल्यू गेट एक है पैकेज, लेकिन इसका मुझे एक्चुअल नेम क्या है पूरा, जैसे डब्ल्यू गेट जो भी आगे नेम आता है, जैसे इसमें RedHat आ रहा है एट एट्टी सिक्स आर्किटेक्चर, ऐसे क्या है, तो अगर यहाँ पे देखेंगे तो ये पूरा आपको नेम बता देगा कि डब्ल्यू गेट का देखो ये वाला वर्जन है, यूटिलिटी इस चीज़ के लिए काम आती है, ये वाला है, ये वाला, पूरा नेम आपको बता रहा है एग्जैक्ट, मतलब आपको डाउनलोड करने में आसानी हो। ऐसा ना हो आप डब्ल्यू गेट डालो तो आपको डब्ल्यू गेट वो मिले ही ना, तो डब्ल्यू गेट का पूरा वर्जन डालोगे ना और इसको इंस्टॉल करोगे यम इंस्टॉल ये, तो पूरा एग्जैक्टली आराम से इंस्टॉल कर सकते हो आप। तो आपको ये प्रोवाइड्स जो है यम प्रोवाइड्स काम कर रहा है, लेकिन यम सर्च जो हमने किया था वो इससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देता है। अगर मैं यम सर्च डब्ल्यू गेट करूँगा तो वो इससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देगा और एक्चुअल नेम भी बता देगा। तो यम सर्च ज़्यादा बढ़िया है प्रोवाइड से, लेकिन काम दोनों सेम कर रहे हैं, बट यम सर्च थोड़ा एडवांस में काम कर रहा है, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे रहा है। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, अगर आपका कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में आप मेरे से पूछ सकते हो।
Thanks for watching my video. Please subscribe my channel for more videos and press bell icon button for new notifications.